नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत करते हैं ClickToday की आज की इस रिपोर्ट में। और सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं पार्ट थ्री के result की खबर से। जिनको भी अभी ये जानना है कि हमारा result कैसे ठीक होगा, तो इसके लिए कल जब वीडियो मैंने बनाई उसमें ये चीज़ें आपको बताई है कि आपको अपने कॉलेज जाना रहेगा अगर आपका result ठीक नहीं हुआ है तो। आपको एप्लीकेशन देना होगा पार्ट वन, पार्ट टू और पार्ट थ्री का मार्कशीट, साथ ही साथ जो है रजिस्ट्रेशन स्लिप, और आपको पार्ट वन, पार्ट टू और पार्ट थ्री का जो है एडमिट कार्ड लगाते हुए एप्लीकेशन के साथ जो है अपने कॉलेज में जमा करना होगा, तभी आपका जो है result अपडेट हो पाएगा। नहीं तो आपका जो result वैसे ही शो होता रहेगा जैसे पहले शो हो रहा था। कई छात्रों का कहना है कि मार्कशीट नंबर हमारा जो अभी तक के ऐड नहीं हुआ है, तो इसके लिए आप एक दो दिन रुक जाओ, अगर नहीं होता है तो फिर आप जो है कॉलेज जाओ और वहाँ से जो है अपडेट करने के लिए जो है एप्लीकेशन डालो, और इसके बाद ही जो है कोई आपका जो है सुधार हो पाएगा result पे। स्पेशल एग्जामिनेशन वाले जो भी स्पेशल एग्जामिनेशन के लिए बार बार कमेंट कर रहे हैं कि इसका result कब आएगा, तो परीक्षा विभाग ने जो है कहा था कि दो दिनों के अंदर अंदर result को जारी कर दिया जाएगा। हालांकि यूनिवर्सिटी में छुट्टी चल रही थी, इसकी वजह से अभी तक के कोई भी result जारी नहीं किया जा सका है। आज तक का समय दिया गया था, अब देखना है ये रहेगा कि आज result जारी होती है कि नहीं होती है। अगर नहीं होगी तो मान के चलिए दो दिन बाद जो है फिर result को जारी किया जाएगा। तो यूनिवर्सिटी के ऊपर हमारा कोई दबाव नहीं है, सिर्फ हम जो है पूछ सकते हैं बातें और आपको बता सकते हैं, इससे ज़्यादा हमसे कुछ ना हो पाएगा भैया। ये हम इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि कोई सुनने को तैयार नहीं होता है। आपको भी हम अगर कहें कि चलिए हमारे साथ यूनिवर्सिटी, तो कुछ ही लोग जो है मिलते हैं साथ में चलने के लिए, कुछ लोग जो है पीछे ही रह जाते हैं। तो ये सारी परेशानियां हैं। खैर अपना समय इंसान कितना दे, क्योंकि यूनिवर्सिटी जो है आपका समय खा जाएगी, आपका समय बर्बाद कर देगी, साथ ही साथ करियर भी बर्बाद कर देगी। तो इससे बढ़िया है कि आप इंतज़ार करिए, जब उनका मन होगा तभी वो result को जारी करेंगे। और एक बात कुछ छात्र के लिए जिनको जो है कमेंट में अपनी जो है वर्चस्व दिखानी होती है, जो कमेंट में आकर के अपना वर्चस्व दिखा रहे होते हैं, उनसे हम एक रिक्वेस्ट करना चाहते हैं, आप चाहे तो ऑन कैमरा आकर के जो चीज़ें आप कमेंट में लिख रहे होते हैं वो आप बोल सकते हैं। इसके लिए कोई भी जो है रुकावट नहीं है हमारे तरफ से। आप वीडियो रिकॉर्ड करिए और हमको भेजिए। आपको गाली ही देनी है तो बेशक क्या ऑन कैमरा आकर के गाली दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है मुझे, क्योंकि गाली मुझे भी आती है, मैं ऑन कैमरा आकर के भी मैं गाली दे सकता हूँ। तो अगर आपको लगता है तो आप ऑन कैमरा आइए, गाली दीजिए, हमारे चैनल के बारे में गाली दीजिए, यूनिवर्सिटी को दीजिए, जिसको देना है दीजिए, आपको कोई रोकने नहीं जा रहा है, आपको जो करना है आप करिए। इसलिए आ, सबसे पहली चीज़, आपको अगर अपना वर्चस्व दिखाना है ना तो थोड़ा अपने आप को सामने लाइए, जब भी लोग आपको देख पाएंगे, नहीं तो नीचे कमेंट में ज़्यादा लोग आपको देख नहीं पाएंगे, सिर्फ हम ही आपका कमेंट पढ़ पाएंगे और कमेंट को डिलीट करेंगे या हाइड करेंगे। इसलिए अगर आपको लगता है कि आप बहुत देर से आने हैं, आप तेज़ हैं, तो फिर जो है आप ऑन कैमरा आ जाइए। बस इतना ही मैं कहना चाहता हूँ, इससे ज़्यादा आपके लिए कोई शब्द नहीं है मेरे पास। तो इनके लिए वही बात है कि मैं कौन तो मैं खामखा और ये सभी जो कार्य करते हैं वो खामखा ही करते रहते हैं। तो चलिए अब हम बात करते हैं पार्ट वन के परीक्षा केंद्र को लेकर के। देखिए पार्ट वन के परीक्षा केंद्र पर जो एक बड़ा बवाल सामने आया है। परीक्षा केंद्र का जो सूची अभी जारी किया गया था वो एक डुप्लीकेट सूची अब बताई जा रही है। तो ऐसा क्या हुआ, देखिए सबसे पहले तो परीक्षा केंद्र की सूची तैयार हुई थी, लेकिन उसे जारी नहीं किया जाना था। कारण ये है कि उसमें जो कुछ संशोधन करना था, लेकिन उसे जो है पहले ही फ़ोटो खींच के पीडीएफ बना करके इधर उधर जो है फैला दिया गया। इसके वजह से जो है परीक्षा नियंत्रक कह रहे हैं कि ये सूची जो है अब गलत है, अब नई सूची जो है फिर से जारी की जाएगी, जिसे कि आज कल में जारी किया जा सकता है। उसमें जो कुछ और कॉलेजेस के नाम एडेड होंगे। जैसा कि यहाँ पे रिपोर्ट देख रहे हैं, परीक्षा केंद्र जारी होने से पहले ही सोशल मीडिया पर लिस्ट वायरल। बिहार है बिहार विश्वविद्यालय के स्नातक पार्ट वन की परीक्षा केंद्र जारी होने से पहले ही जो है यह वायरल हो गया। बीबी के अनुसार जो है यह लिस्ट सही नहीं है, इसमें जो संशोधन किया गया है जिसे जो है जल्द ही जारी किया जाएगा। हालांकि आदेश बीबी का ही है, तीन मई का है, और जिस पर जो परीक्षा नियंत्रक के हस्ताक्षर भी है। परीक्षा ग्यारह मई से होने वाली है, इसका जो है शेड्यूल जारी किया जा चुका है। आप सभी ने अगर नहीं देखा है तो इस वीडियो को देखिए और समझिए। परीक्षा नियंत्रक डॉक्टर संजय कुमार जी ने कहा है कि परीक्षा केंद्र की सूची तैयार की गई थी, लेकिन इसमें जो संशोधन किया गया है बीबी के अंतर्गत जो है आने वाले जिले जो है उस पर जो है इकतीस परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं। हालांकि पिछले परीक्षा केंद्र सूची में जो है तीस ही परीक्षा केंद्र आपको देखने को मिले होंगे। तो एक और परीक्षा केंद्र ऐड होगा, उसमें जो कुछ संशोधन किया जाएगा वो क्या संशोधन होगा वो लिस्ट आने के बाद ही पता चलेगी। और एडमिट कार्ड जो है आप सभी को कल से मिलना शुरू हो जाएगा आपके अपने कॉलेज में। तो आप सभी जाइए अपने कॉलेज में जा कर के अपना एडमिट कार्ड रिसीव करिए। हर एक कॉलेज के प्राचार्य के आईडी पे जो है भेज दिया गया है और पासवर्ड भी उनको जो है पहले से पता है। उन्हें जो है लॉगिन करना है और एडमिट कार्ड को डाउनलोड करना है अपने कॉलेज के स्टूडेंट्स का और प्रिंट करके स्टैंप लगा करके उन्हें जो है सबमिट करना है। तो आप सभी जो है कल से या परसों से अपने कॉलेज जा सकते हैं, एडमिट कार्ड ले सकते हैं। तो आज की इस रिपोर्ट में बस इतना ही, तब तक के लिए हम चलते हैं, धन्यवाद। और प्रैक्टिकल की परीक्षा का जो शेड्यूल है वो आपकी कॉलेज ही जारी करेगी कि कॉलेज को प्रैक्टिकल की परीक्षा कब से लेनी है। ये एडमिट कार्ड आने के बाद ही शुरू होती है। तो आज के वीडियो में बस इतना।